Chanda laxmi ki kahani। एक गरीब साहूकार साहूकारनी था। साहूकारनी को नाम चंदा थो। चंदा बहुत दरिद्रता से रहती, सबसे झगड़ो करती, फाटा कपड़ा, फाटा फूटा बर्तन, टूटी खाट, गंदा टाबर राखती। इसे इके धन धनी भी बहुत नाराज रहतो, पण चंदा रोज लक्ष्मी जी विष्णु जी की पूजा किया करती। एक दिन लक्ष्मी जी ने दया आ गई। अंधेरी रात थी, चंदा हाथ में दियो लिया गली में जावा थी तो रास्ता में लक्ष्मी जी आया और बोलिया कि बाई ठहर जा, मने भी दियो को चाशनो दिखा दे, चानणो दिखा दे। दिया का चानना में दोनों जनी बात करती जाने लागी। लक्ष्मी जी बोलिया कि आपा दोनों भाईली बन जावा। चंदा बोली कि अच्छा बन जावांगा और दोनों भाईली बन गई। लक्ष्मी जी चंदा के गई देखे तो घर में दरिद्रता छायोड़ो है। चंदा ने कहो कि घर की या के दशा कर राखी है, आओ आपा दोनों काम करा। चंदा बोली कि मने तो काम करनो आवे कोनी, तू ही बताती जा, मैं भैया ही कर लेऊंगी। लक्ष्मी जी बताई कि झाड़ू कया झाड़ू दिवाई, चौको दिवायो, माचा कसाया, नया बर्तन नया कपड़ा मंगाया, टाबरा का तेल उपटना करवाया, नया कपड़ा गहना पहराया, रसोई करके भाईली ने जिमाई। अइयां ही लक्ष्मी जी कई बार आकर बिना काम करनो सिखाती। पीछे धीरे धीरे चंदा आप ही करने लागी। उससे उका बहुत धन हो गयो, धनी भी राजी रहवा लाग गयो। चंदा सोचती कि मने तो बहुत ही अच्छी भाईली मिलगी, इतनो सुख हो गयो। इतनो सब देखकर चंदा की दौरानी जिठानी पूछने लागी कि तेरे इतनो धन कइयां हो गयो। चंदा बोली कि लक्ष्मी जी मेरी भाईली है, वाही मने दियो है। जना सब बोलने लागी कि कि भाईली होगी तो के है, वा तो अइयां ही फिरती फिरे है और तेरे किसे पीड़ो घाल कर बैठेगी। चंदा ने ज्ञान हो गयो। दूसरे दिन लक्ष्मी जी आई, जब चंदा पीड़ो बिछा दी और बोली कि मेरा पीड़ा पर बैठ जा। लक्ष्मी जी बोली कि पीड़ा पर तो मैं राजा राणा के ही कोनी बैठी। चंदा बोली कि मेरा तो बैठनो ही पड़सी। लक्ष्मी जी बैठ गया। जना बोली कि मैं बाहर न जाकर आऊँ हूँ, जब तक जाए मत ना, और आपका पीठ चल गई। चंदा पाछी आई कोनी, लक्ष्मी जी गया कोनी। साहूकार का करोड़ा रुपया की माया होगी। ये लक्ष्मी माता जया भी साहूकारनी ने धन संपत्ति दई, अइयां ही माने भी दियो, सबने दियो, कहता सुनता ना होकारा भरता ना, अपना सारा परिवार न दियो। यह कहानी kartik mass में कोई भी दिन, कोई भी एक दिन सुना है कवा है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।